इस वीडियो में मैं आपको एक IoT based electrical surveillance system के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसे कि दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। पहला जो पहला जो कैटेगरी है उसमें कहा गया है कि ये एक ऑन प्रीमाइस सिस्टम हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि हम ऑन प्रीमाइस सिस्टम के लिए एक प्रपोज्ड हमारे पास E S P module based surveillance and control system है, जिसका एक ब्लॉक डायग्राम हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि क्या है इसका ब्लॉक डायग्राम। तो इसके ब्लॉक डायग्राम में आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक वाईफाई बेस्ड सर्विलेंस और कंट्रोल सिस्टम है जो कि ऑन प्रीमाइस यानी कि किसी बिल्डिंग में इस्टेब्लिश होगा। तो जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं कि इसमें हमारे पास एक स्मार्ट हब है जिससे कि डिवाइसेस जुड़ा हुआ है जो कि एक राउटर है, और ये राउटर जुड़ा हुआ है ये आपके क्लाउड से क्लाउड सर्वर से जुड़ा हुआ है। और यह जो राउटर है यह अलग-अलग नोड्स यानी कि अलग-अलग डिवाइसेस से यहाँ पर जुड़ा हुआ है। क्लाउड सर्वर एक मोबाइल डिवाइसेस से भी जुड़ा हुआ है और क्लाउड सर्वर एक रिमोट मॉनिटरिंग सिस्टम से जुड़ा हुआ है जिसे कि मॉनिटर किया जा सकता है। और यहाँ पर आपके अलग-अलग नोड्स हैं यानी कि सेपरेट सेपरेट डिवाइसेस हैं जिनकी मॉनिटरिंग यहाँ पर की जाएगी। यहाँ पर हमारा उद्देश्य है कि हमको इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस का मॉनिटरिंग करना है यानी कि सर्वेलेंस करना है, ठीक है। तो ये तो हुआ हमारा ब्लॉक डायग्राम। अब इसका थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं। देखिए डिस्क्रिप्शन में यदि हम देखें तो हमें ये पता चलता है कि इसमें जो अदर जो डिवाइसेस हैं, जो नोड्स हमने कहा था वो थे एक्चुअली में स्ट्रीट लैम्प्स थे। कुछ इसमें सेंसर्स लगाए जाएंगे जिससे कि करंट का फ्लो हम डिटेक्ट कर पाएंगे। रिले लगाए जाएंगे जिससे कि कंट्रोल, कंट्रोल कर पाएंगे, ऑन कर पाएंगे, ऑफ कर पाएंगे डिवाइसेस को। और यहाँ पर एक फाइव वोल्ट का पावर सप्लाई कन्वर्टर लगाया जाएगा और एक नोड लगाया जाएगा एमसीयू स्लेव एंड पे यानी कि इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस के एंड पे। सेंसर्स का यूज़ करके कंट्रोल किया जाएगा इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को और सेंड भी किया जाएगा एनालॉग सिग्नल एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट को और उसे भेजा जाएगा सिस्टम के पास और परफॉर्म किया जाएगा रिलेटेड टास्क को। मास्टर एंड में होगा रास्पबेरी पाई जिसमें तीन कंट्रोलर कनेक्टेड होंगे इंटरनेट कनेक्शन के साथ। और इसका जो पर्पस है यानी कि इस तरीके के सिस्टम का पर्पस क्या है ये भी हम देख लेते हैं। देखिए अब इसका पर्पस क्या है। देखिए इसका पर्पस जो है वो ये है कि हमको यहाँ पर माइक्रो कंट्रोलर की मदद से, माइक्रो कंट्रोलर की मदद से क्या करना है, सारे रिक्वायर्ड डेटा को लेते हुए हमें उसे भेजना है स्ट्रीट लैम्प से, और स्ट्रीट लैम्प से यह जाएगा वाईफाई कनेक्शन से होते हुए, और उन्हें लास्ट में क्या किया जाएगा, कन्वर्ट किया जाएगा एक सीरियल कम्युनिकेशन में। सिग्नल इसके बाद ट्रांसफर्ड होगा through the sensors to node MCU।
जो लास्ट में ट्रांसमिट करेगा सिग्नल को wirelessly to master control terminal. Master controller क्या करेगा, डिटेक्ट करेगा सिग्नल को और परफॉर्म करेगा अप्रोप्रिएट टास्क को। यदि मान लीजिए किसी भी केस में स्ट्रीट लैम्प का फेलियर डिटेक्ट होता है तब ट्रांसमिशन सिस्टम में ट्रांसमिशन सिस्टम में होगा एक नोड एमसीयू इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस पे होगा, इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस के एंड पे होगा, जो कि रिसीव करेगा उस इंफॉर्मेशन को जो कि सेंसर से हमें मिलेंगे और ये सेंसर्स अटैच होते हैं इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस पे। दूसरे एंड पे जो मास्टर कंट्रोलर रहेगा यानी कि रास्पबेरी पाई, जो रिसीव करेगा इंफॉर्मेशन को वायरलेसली और सेंड करेगा डेटा को एक सेंट्रल मॉनिटरिंग सिस्टम के पास। वेब एप्लीकेशन प्रेजेंट करता है एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन जिसमें कि किस तरीके से डेटा रिसीव हो रहा है इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस से, यह दर्शाया जाता है। ठीक है, अब यदि हम वन डायरेक्शनल सिस्टम की बात करें, ठीक है, तो वन डायरेक्शन में किस तरीके से इंप्लीमेंट होगा यह भी बताया जा रहा है। तो वन डायरेक्शन में आपको यह समझना होगा कि यह किस तरीके का केस है। तो इस केस में क्या होता है, जो ट्रैफिक स्ट्रीट लैम्प्स हैं वो कभी-कभी एक ही डायरेक्शन में मान लीजिए ग्रो कर रहे हैं, तो यह उस तरीके के सिस्टम से डिफरेंट होता है जिसमें किसी प्रीमाइसेस या किसी बिल्डिंग के अंदर हमें काम करना होता है। अब लेकिन यदि आप इसे देखें तो यहाँ पर हमारे पास एक चैलेंज आ जाता है कि कम्युनिकेशन रेंज हमारा ज़्यादा भी हो सकता है, क्योंकि जो वायरलेस कनेक्शन रेंज है जिसमें कि राउटर या नोड एमसीयू का यूज़ होता है वो मीटर्स में होता है, लेकिन यह इस केस में पॉसिबल नहीं है क्योंकि यहाँ पर वाईफाई कनेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी किलोमीटर्स में, यानी कि यहाँ पर हमें ऐसा वाईफाई यूज़ करना है जिसकी रेंज किलोमीटर्स तक हो सके। साथ ही साथ हमें सिस्टम को रिलायबल बनाना है, रिलायबल बनाना है और इसमें आप रिलायबल वायर्ड कनेक्शन का यूज़ हमें करना पड़ सकता है ताकि हम कनेक्ट कर सकें मास्टर कं-, मास्टर कंट्रोलर रास्पबेरी पाई को एक स्ट्रीट लैम्प डिवाइसेस से। इसके बाद यह जो पाई है यह कनेक्टेड होता है टू क्लाउड सर्वर और वेब एप्लीकेशन से। अब नेक्स्ट हम बताएंगे block diagram of proposed surveillance और कंट्रोल सिस्टम का, जो कि यूज़ आएगा वन डायरेक्शनल सिस्टम्स के लिए। ठीक है, तो आइए अब इसका भी ब्लॉक डायग्राम ब्लॉक डायग्राम देखते हैं। तो इसके ब्लॉक डायग्राम में आप देख सकते हैं कि हमारे पास यूज़ हो रहा है यहाँ पर एक वर्क स्टेशन जो कनेक्टेड है एक क्लाउड सर्वर से और यह क्लाउड सर्वर कनेक्टेड है एक मोबाइल डिवाइसेस से। ठीक है, तो यहाँ पर एक traffic light surveillance control system use हो रहा है जिसमें कि एक स्मार्ट हब, नोड और ये नोड आपस में शायद वायर्ड कनेक्शन से जुड़े हुए हैं, यह यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम देखते हैं कि मास्टर कंट्रोलर क्या चीज़ है। जो मास्टर कंट्रोलर होता है वो एक ब्रेन की तरह एक्ट करता है पूरे डिवाइस को कंट्रोल करने के लिए और मॉनिटरिंग सिस्टम के लिए। रास्पबेरी पाई जो होता है वो रिसीव करता है और ट्रांसमिट करता है सिग्नल्स को, सिग्नल को, और ये सिग्नल भेजा जाता है स्लेव नोड्स के लिए और उनसे भी सिग्नल्स रिसीव किए जाते हैं ओवर वायर्ड कनेक्शन। यानी कि यहाँ पर जितने भी स्लेव नोड्स रहेंगे वो आपस में वायर्ड कनेक्शन के थ्रू जुड़े रहेंगे। इसी समय पे सेम टाइम पे यह क्या होंगे, फीडबैक भेजेंगे एक सेंट्रल मॉनिटरिंग एप्लीकेशन को, ताकि विजुअल डिस्प्ले हो सके of the status of different electrical devices. ठीक है, अब जो यूज़र्स होता है, यूज़र्स भी सिग्नल भेज सकता है इस वेब एप्लीकेशन के थ्रू डिवाइसेस के पास, ताकि इन्हें रिमोटली कंट्रोल किया जा सके। यह एप्लीकेशन कम्युनिकेट कर सकता है मास्टर कंट्रोलर के साथ वाया HTTP protocol. अब इसमें कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ हुआ है? यहाँ पर जो सॉफ्टवेयर यूज़ हुआ है वो हुआ है AVR Studio और Node-RED, जो कि दो डेवलपमेंट टूल्स हैं। एम्बेडेड लेवल प्रोग्रामिंग इसमें किया गया है through the AVR Studio, और नोड रेड का यूज़ किया गया है वेब बेस्ड एप्लीकेशन के लिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.